नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज फिर आप सभी के बीच आधारशिला क्लासेज में निबंध से संबंधित एक महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर आई हूँ और आज का टॉपिक है शिक्षा सफलता का मंत्र। जी हाँ साथियों, आज का विषय है शिक्षा सफलता का मंत्र। और निबंध आरंभ करने से पूर्व आप सभी को कुछ जानकारियाँ दे दूँ। निबंध जब हम लिखते हैं तो हर चीज़ पहले अपने दिमाग में बना लेते हैं कि उसकी शुरुआत कैसे करेंगे, बीच में कौन-कौन से मैटर डालेंगे और अंत अर्थात संपन्नता उस निबंध का हम कहाँ पर करेंगे। ये सब चीज़ें जब हम अपने दिमाग में बना लेते हैं उसके बाद हम निबंध लिखना आरंभ करते हैं। साथ में जब निबंध हम लिखते हैं तो ये चीज़ ज़रूर होना चाहिए उस निबंध में भारत सरकार, राज्य सरकार की जो योजनाएँ चलाई जा रही हैं उस निबंध से संबंधित उन सभी का उसमें जिक्र होना आवश्यक है। साथ में उस निबंध में आपकी ये होना चाहिए कि आप उस निबंध की जब शुरुआत करें तो कुछ आरंभिक पंक्तियों के माध्यम से उस निबंध के मूल चीज़ आप बताएंगे। साथ में आप ये ध्यान रखेंगे कि यह आपके व्यक्तित्व का परीक्षण किया जाता है निबंध के माध्यम से, तो आप उस निबंध से संबंधित जो भी समस्या होगी वो आप बताएंगे और साथ में जो समस्या का समाधान होगा उसे आप अवश्य ही बताएंगे, क्योंकि जो समस्या का समाधान होता है इस पर ही सबसे ज़्यादा नंबर मिलता है। इसलिए ऐसा ना हो कि आप समस्या ज़्यादा बता दें और समाधान कम बताएं, क्योंकि मैं आप सभी को निबंध की तैयारी देश के प्रतिष्ठित सर्विस की तैयारी के लिए करा रही हूँ। यह निबंध समान रूप से IAS के परीक्षा में भी महत्वपूर्ण है, RO के परीक्षा में भी महत्वपूर्ण है, PCS के परीक्षा में भी महत्वपूर्ण है, खंड शिक्षा अधिकारी आदि से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण सर्विसेज हैं उन सब में समान रूप से उपयोगी है साथियों। तो इसलिए आप सभी ये सब मूलभूत चीज़ की जानकारी अवश्य रखें। साथ में कई लोगों का ये सवाल है कि कितने कलर के पेन का प्रयोग किया जाए, तो ऐसा कोई नहीं है, आप एक कलर के पेन का ही प्रयोग करें, वो ज़्यादा बेहतर होगा। और निबंध लिखते वक्त हेडिंग वगैरह की कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि यह एक प्रतिष्ठित सर्विस प्राप्त करने के लिए आप निबंध लिख रहे हैं, ना कि किसी एकेडमिक परीक्षा में निबंध लिख रहे हैं। तो साथियों, अब बिना किसी देरी के मैं निबंध आरंभ करती हूँ और विषय है शिक्षा सफलता का मंत्र। और इसके पूर्व मेरे द्वारा स्वच्छ भारत खुशहाल भारत पर निबंध आप सभी के बीच लाया गया है, पर्यावरण संरक्षण एवं प्रदूषण पर निबंध लाया गया है, नारी सशक्तिकरण पर लाया गया है। यह चौथा निबंध आपके बीच लाया जा रहा है और प्रत्येक रविवार को एक नए महत्वपूर्ण टॉपिक पर निबंध लाया जाएगा जो कि आप सभी के परीक्षा के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो साथियों, आरंभ करते हैं शिक्षा सफलता का मंत्र। तो मैं निबंध आरंभ किए हूँ नेल्सन मंडेला जी के उक्ति पर, शिक्षा सबसे ताकतवर हथियार है।
शिक्षा सबसे ताकतवर हथियार है जिसका इस्तेमाल आप दुनिया बदलने के लिए कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, शिक्षा सबसे ताकतवर हथियार है जिसका इस्तेमाल आप दुनिया बदलने के लिए कर सकते हैं। अब मैं ये लिखने के बाद इसे आरंभ की हूँ। यह प्रसिद्ध उक्ति स्वतः शिक्षा के अद्भुत विशेषता महत्व को सिद्ध करती है। सत्य यह है कि यदि व्यक्ति शिक्षित है तो वह न सिर्फ अपने जीवन तथा अपने परिवार के लिए सुख समृद्धि एवं विकास के मार्ग को ला सकता है, बल्कि अपने आसपास के वातावरण में भी नवीन खुशियों को लाता है। तो आप देखिए पहले पैराग्राफ की मैंने शुरुआत कैसे की है, मतलब नेल्सन मंडेला जी की उक्ति को मैं यहाँ पर पूरा व्याख्या कर दी हूँ और लिखी हूँ क्या, यह प्रसिद्ध उक्ति स्वतः सिद्ध शिक्षा के अद्भुत विशेषता महत्व को सिद्ध करती है। सत्य यह है कि यदि व्यक्ति शिक्षित है तो वह न सिर्फ अपने जीवन तथा अपने परिवार के लिए सुख समृद्धि एवं विकास के मार्ग को ला सकता है, बल्कि अपने आसपास के वातावरण में भी नवीन खुशियों को लाता है। दूसरे पैराग्राफ में देखिए, लोग कहते हैं कि व्यक्ति के लिए रोटी, कपड़ा तथा मकान मूलभूत आवश्यकताओं में आता है, लेकिन यदि व्यक्ति शिक्षित नहीं है तो यह मूलभूत चीज़ें बेमानी सी लगती है और व्यक्ति जैसे ही शिक्षित होता है वह न सिर्फ इनको प्राप्त करता है बल्कि इसमें गुणात्मक संवर्धन भी करने की क्षमता लाता है। अर्थात यदि आप शिक्षित हैं तो निश्चित रूप से आप देश के प्रतिष्ठित सर्विस आदि प्राप्त कर न सिर्फ रोटी, कपड़ा, मकान की व्यवस्था आप सुनिश्चित करेंगे, बल्कि इसमें गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन भी लाने की क्षमता आप लाते हैं। इस प्रकार शिक्षा सबसे महत्वपूर्ण है। अब मैं अगले पैरा में स्टार्ट की हूँ। एक युवा लोकतंत्र के तौर पर हमारा भारत शिक्षा के मोर्चे पर बहुत ही तेज़ी से प्रगति कर रहा है। अब यहाँ पर मैं अपने देश के संबंध में कुछ व्याख्या करूँगी, शिक्षा की प्रगति के संबंध में, और कुछ आंकड़े के माध्यम से बताने का प्रयास करूँगी। ठीक, तो एक युवा लोकतंत्र के तौर पर हमारा भारत शिक्षा के मोर्चे पर बहुत ही तेज़ी से प्रगति कर रहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत की साक्षरता दर केवल बारह फीसदी थी। 2011 की जनगणना के अनुसार आज हमारी साक्षरता दर चौहत्तर फीसदी है। तिरानवे दशमलव एक फीसदी के साथ केरल और इक्यानवे दशमलव अंठावन फीसदी के साथ मिजोरम सबसे आगे हैं और यह प्रदेश निश्चित रूप से दूसरे प्रदेश को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। अर्थात यहाँ पे मैं कुछ आंकड़े भी दी हूँ और उस आंकड़े का क्या सकारात्मक प्रभाव हो रहा है इसका भी मैं जिक्र यहाँ पर की हूँ। अर्थात फैक्ट के साथ मैं विश्लेषण अपने निबंध के माध्यम से की हूँ।
हर्ष की बात है कि स्वतंत्रता के साथ ही भारत सरकार एवं राज्य सरकार ने शिक्षा के समुचित विकास के लिए बहुआयामी आयोग, समिति, योजना, नीतियाँ बनाए। साथ में प्रत्येक बजट में शिक्षा पर विशेष फोकस भी किया गया। सर्व शिक्षा अभियान, मिड डे मील योजना, शिक्षा का अधिकार, नई शिक्षा नीति, दूरस्थ शिक्षा, ई शिक्षा क्रांति कार्यक्रम शिक्षा के विकास में मील का पत्थर साबित हुए हैं। तो इस पैराग्राफ में मैं भारत सरकार द्वारा किए गए जो प्रयास हैं, योजनाएँ, उसको मैं यहाँ पर प्रकाशित की हूँ। अब जो समस्याएँ हैं, क्या कैसे है, इन सभी चीज़ों का मैं यहाँ पे जिक्र करूँगी। बावजूद अभी भी हम भारत के लोग सौ प्रतिशत शिक्षा का सपना पूरा नहीं कर पाए हैं। शिक्षा प्राप्त करना कई लोगों के लिए अभी तक सपना ही बना हुआ है, विशेषकर हमारे सुदूर तथा ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए, जहाँ स्कूल की इमारत नहीं होती अथवा बारिश या बर्फबारी होने पर स्कूल पहुँचने की संभावना भी नहीं होती है। आदिवासियों, हाशिए पर ढकेले गए लोगों, अनुसूचित जाति एवं जनजाति को शिक्षा की उचित सुविधा उपलब्ध कराना, उन्हें राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में शामिल करने का प्रयास कर रहे नीति निर्माताओं के लिए एक बड़ी चिंता का विषय बना हुआ है। दुर्गम स्थानों पर स्कूल होने के कारण तथा ग्रामीण क्षेत्रों में लड़कियों के लिए शौचालय की कमी के कारण सुरक्षा संबंधी चिंता पैदा होती है, जिसके कारण स्कूल छोड़ने वालों की दर खतरनाक स्तर पर पहुँच गई है। कुल मिलाकर हमें शिक्षा के प्रत्येक पहलुओं पर भली भांति गौर करना होगा। अतः इन मामलों पर एक समग्र, अब मैं यहाँ से मेरा क्या सुझाव है वो मैं दूँगी, जिस पर एग्ज़ामिनर ज़्यादा फोकस करते हैं और इस पर ही आपका नंबर मिलने वाला है, जिस पर एक समग्र दृष्टिकोण के साथ कार्य किया जा रहा है और शिक्षा के प्रचार प्रसार में जो कतिपय दिक्कतें आ रही हैं उन्हें दूर करने का प्रयास भी किया जा रहा है। बावजूद हमें शिक्षा के सौ प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें समुचित प्रयास करना होगा। अब यहाँ पे जो भी मैं सुझाव है मेरा, मतलब कि शिक्षा कैसे हर घर को मिल सके, शिक्षा हर द्वार कैसे पहुँच सके, हर घर में दीपक कैसे जल सके, इससे संबंधित मैं यहाँ पर अपने सुझाव दी हूँ शिक्षा के विकास के लिए। बावजूद हमें शिक्षा के सौ प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें समुचित प्रयास करना होगा। अर्थात पहले लाइन में ही मैं बताई कि मेरा उद्देश्य है देश में सौ प्रतिशत शिक्षा को लाना। दूसरा, और सौ प्रतिशत शिक्षा को लाने के लिए मैं क्या करूँगी, ये चीज़ बताई हूँ यहाँ पे। शिक्षा के लिए जितनी भी योजनाएँ चलाई जा रही हैं उन्हें फ्लैगशिप कार्यक्रम के साथ पूर्ण ईमानदारी तथा पूर्ण क्रियान्वयन स्तर पर कार्य करना होगा। वर्तमान युग इक्कीसवीं सदी का है, अतः शिक्षा में ज्ञान, स्वयं तथा नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी जैसे विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से शिक्षा तक बेहतर पहुँच उपलब्ध कराने के लिए हमें उन्नत प्रौद्योगिकी का प्रयोग करना होगा। शिक्षा प्रणाली द्वारा स्कूली पाठ्यक्रम में जीवनोपयोगी, रोजगार संपन्न, कौशल प्रशिक्षण से भरपूर शैक्षणिक विषय सामग्री का समायोजन करना होगा। प्रत्येक विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय के समस्त आधारभूत ढांचे में व्यापक सुधार करना होगा। समय समय पर अध्यापकों को उन्नत तकनीकी प्रशिक्षण की सुदृढ़ व्यवस्था शिक्षा के नवीनता के लिए ज़रूरी होगा। चूँकि परिवेश बदल रहा है और अब हमारे देश में महिलाएँ भी पुरुषों की भांति काम कर रही हैं, अतः प्रत्येक शिशु सदन में प्रशिक्षित कर्मियों की तैनाती से शिक्षा में क्रांति का मार्ग प्रशस्त होगा। अब मैं यहाँ पे अंत की हूँ अपने, अर्थात संपन्न की हूँ अपने निबंध को। यानी पहले मैं निबंध के महत्व बताई, फिर परिदृश्य बताई शिक्षा का भारत में आरंभ में क्या था, वर्तमान में क्या है, फिर भारत सरकार द्वारा कौन सी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, प्लस मैं समस्या बताई और उसके बाद समाधान के साथ अब मैं निबंध को फिर से महत्व के बाद और भविष्य की रूपरेखा को दिखाते हुए संपन्न कर रही हूँ। कुल मिलाकर हमें अपने बजट में शिक्षा को प्राथमिकता देना होगा ताकि शिक्षा के द्वारा हम अपने देश का संपूर्ण कायाकल्प में बदलाव लाकर इक्कीसवीं सदी को भारत की सदी स्थापित कर सकें। क्योंकि शिक्षा से बढ़कर कोई धन नहीं, क्योंकि शिक्षा से बढ़कर कोई धन नहीं। शिक्षा में बड़ी ताकत होती है, आपके जीवन के सारे दुखों को समाप्त करने का सामर्थ्य अकेले शिक्षा में होती है। तो साथियों, आपने देखा कि किस प्रकार मैं निबंध के समस्त पहलुओं को शामिल करते हुए एक निबंध लिखने का प्रयास की शिक्षा पर, जिसमें मैं बताई कि शिक्षा सबसे ताकतवर हथियार है जिसका इस्तेमाल आप दुनिया बदलने के लिए कर सकते हैं। उक्ति से आरंभ करके शिक्षा के महत्व बताई। उसके बाद मैं जो जो शिक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु थी वो सारा चीज़ मैं बताई। एक बार पुनः आप सभी को मैं निबंध यह लगातार पढ़कर सुना देती हूँ। आप सभी साथियों द्वारा यह कहा जा रहा है कि मैडम इस निबंध को आप टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट करें, तो आप सभी को अवगत कराना है कि मेरे द्वारा शीघ्र ही आप सभी के लिए एक निबंध प्रतियोगिता का आयोजन किया जाना है। जी हाँ साथियों, मेरे द्वारा शीघ्र ही एक निबंध का आयोजन किया जाना है। जब जिस दिन दस निबंध कंप्लीट हो हो जाएगा उसी समय मेरे द्वारा निबंध कार्यक्रम आरंभ किया जाएगा, जिसमें आप सभी को एक निश्चित ईमेल दिया जाएगा और उस ईमेल पर आप अपने द्वारा लिखित एक बेहतर निबंध प्रस्तुत करेंगे और उस निबंध को मेरे द्वारा चेक किया जाएगा। जो बेहतर दस निबंध होंगे उसको इसी यूट्यूब चैनल माध्यम से आप सभी के बीच लाया जाना है और बताया जाना है कि निबंध में क्या खासियत है और क्या कमियाँ हैं। इससे क्या होगा कि आप लोग चाहे कितने भी दूर दराज क्षेत्र में रह रहे हो, घर बैठे आप सभी को सारा सुविधा मैं इस यूट्यूब चैनल क्लासेस के माध्यम से उपलब्ध कराने वाली हूँ। तो साथियों, आइए फिर से मैं इस एक निबंध को लगातार पढ़ देती हूँ ताकि जो भी डाउट हो वो आपकी क्लियर हो जाए। और जाते और ये बीच में डिस्टर्ब ये कर रही हूँ कि जो निबंध है वो जब कार्यक्रम समाप्त हो जाएगा दस निबंध का, तो तत्काल ही मैं टेलीग्राम पे दस निबंध पोस्ट कर दूँगी। शिक्षा सबसे ताकतवर हथियार है जिसका इस्तेमाल आप दुनिया बदलने के लिए कर सकते हैं, नेल्सन मंडेला। यह प्रसिद्ध उक्ति स्वतः शिक्षा के अद्भुत विशेषता महत्व को सिद्ध करती है। सत्य यह है कि यदि व्यक्ति शिक्षित है तो वह न सिर्फ अपने जीवन तथा अपने परिवार के लिए सुख समृद्धि एवं विकास के मार्ग को ला सकता है, बल्कि अपने आसपास के वातावरण में भी नवीन खुशियों को लाता है। लोग कहते हैं कि व्यक्ति के लिए रोटी, कपड़ा तथा मकान मूलभूत आवश्यकताओं में आता है, लेकिन यदि व्यक्ति शिक्षित नहीं है तो यह मूलभूत चीज़ें बेमानी सी लगती हैं। और व्यक्ति जैसे ही शिक्षित होता है वह न सिर्फ इनको प्राप्त करता है बल्कि इसमें गुणात्मक संवर्धन भी करने की क्षमता लाता है। एक युवा लोकतंत्र के तौर पर हमारा भारत शिक्षा के मोर्चे पर बहुत ही तेज़ी से प्रगति कर रहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत की साक्षरता दर केवल बारह फीसदी थी। 2011 की जनगणना के अनुसार आज हमारी साक्षरता दर चौहत्तर फीसदी है। तिरानवे दशमलव एक फीसदी के साथ केरल और इक्यानवे दशमलव अंठावन फीसदी के साथ मिजोरम सबसे आगे है। यह प्रदेश निश्चित रूप से दूसरे प्रदेश को आगे बढ़ने को प्रेरित कर रहे हैं। हर्ष की बात है कि स्वतंत्रता के साथ ही भारत सरकार एवं राज्य सरकार ने शिक्षा के समुचित विकास के लिए बहुआयामी आयोग, समिति, योजना, नीतियाँ बनाए। साथ में प्रत्येक बजट में शिक्षा पर विशेष फोकस भी किया। सर्व शिक्षा अभियान, मिड डे मील योजना, शिक्षा का अधिकार, नई शिक्षा नीति, दूरस्थ शिक्षा, ई शिक्षा आदि कार्यक्रम शिक्षा के विकास में मील के पत्थर साबित हुए हैं। बावजूद अभी भी हम हम भारत के लोग सौ प्रतिशत शिक्षा का सपना पूरा नहीं कर पाए हैं। शिक्षा प्राप्त करना कई लोगों के के लिए अभी भी अभी तक सपना ही बना हुआ है। विशेषकर हमारे सुदूर तथा ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए, जहाँ स्कूल की इमारत नहीं होती अथवा बारिश या बर्फबारी होने पर स्कूल पहुँचने की संभावना भी नहीं होती है। आदिवासियों, हाशिए पर ढकेले गए लोगों, अनुसूचित जाति, जनजातियों की शिक्षा की उचित सुविधा उपलब्ध कराना उन्हें राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में शामिल करने का प्रयास कर रहे नीति निर्माताओं के लिए एक बड़ी चिंता का विषय बना हुआ है। दुर्गम स्थानों पर स्कूल होने के कारण तथा ग्रामीण क्षेत्रों में लड़कियों के लिए शौचालय की कमी के कारण सुरक्षा संबंधी चिंता पैदा होती है, जिसके कारण स्कूल छोड़ने वालों की दर खतरनाक स्तर पर पहुँच गई है। कुल मिलाकर हमें शिक्षा के प्रत्येक पहलुओं पर भली भांति गौर करना होगा। अब इन मामलों पर एक समग्र दृष्टिकोण के साथ कार्य किया जा रहा है और शिक्षा के प्रचार प्रसार में जो कतिपय दिक्कतें आ रही हैं, उन्हें दूर करने का प्रयास भी किया जा रहा है। बावजूद हमें शिक्षा के सौ प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें समुचित प्रयास करना होगा। शिक्षा के लिए जितनी भी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, उन्हें फ्लैगशिप कार्यक्रम के साथ पूर्ण ईमानदारी तथा पूर्ण क्रियान्वयन स्तर पर कार्य करना होगा। वर्तमान युग इक्कीसवीं सदी का है, अतः शिक्षा में ज्ञान, स्वयं तथा नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी जैसे विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से शिक्षा तक बेहतर पहुँच उपलब्ध कराने के लिए हमें उन्नत नवीन प्रौद्योगिकी का प्रयोग करना होगा। शिक्षा प्रणाली तथा स्कूली पाठ्यक्रम में जीवनोपयोगी रोजगार संपन्न कौशल प्रशिक्षण से भरपूर शैक्षणिक विषय सामग्री का समायोजन करना होगा। प्रत्येक विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय के समस्त आधारभूत ढांचों में व्यापक सुधार करना होगा। समय समय पर अध्यापकों को उन्नत तकनीकी प्रशिक्षण की सुदृढ़ व्यवस्था शिक्षा की नवीनता के लिए ज़रूरी होगा। चूँकि परिवेश बदल रहा है और अब हमारे देश में महिलाएँ भी पुरुषों की भांति काम कर रही हैं, अतः प्रत्येक शिशु सदन में प्रशिक्षित कर्मियों की तैनाती से शिक्षा में क्रांति का मार्ग प्रशस्त होगा। कुल मिलाकर हमें अपने बजट में शिक्षा को प्राथमिकता देना होगा ताकि शिक्षा के द्वारा हम अपने देश का संपूर्ण कायाकल्प में बदलाव लाकर इक्कीसवीं सदी को भारत की सदी स्थापित कर सके, क्योंकि शिक्षा से बढ़कर कोई धन नहीं। शिक्षा में बड़ी ताकत होती है, आपके जीवन के सारे दुखों को समाप्त करने का सामर्थ्य अकेली शिक्षा में ही होती है। तो साथियों, इस प्रकार मैं इस निबंध को संपन्न की, कैसे आरंभ की, कैसे बीच में सभी चीज़ों को शामिल की और कैसे संपन्न की, ये आपने इस निबंध में देखा होगा। तो साथियों, मैं पूरा उम्मीद करती हूँ कि आप अवश्य ही शिक्षा पर एक निबंध लिखेंगे और जब मेरे द्वारा आयोजित कार्यक्रम होगा निबंध के संबंध में, उसमें आप अवश्य ही अपने द्वारा लिखे निबंध को उपलब्ध कराइएगा। जैसे ही वो कार्यक्रम संपन्न हो जाएगा, वैसे ही सारे निबंध टेलीग्राम पर पोस्ट कर दिए जाएँगे ताकि यह जांचा जा सके कि आप क्लास को कितना बेहतर ढंग से समझें।
तो साथियों, इसी आशा के साथ कि आप अवश्य ही शिक्षा सफलता का मंत्र निबंध अच्छे से सुने होंगे, समझे होंगे और पूर्व के जो मेरे निबंध है, स्वच्छ भारत, खुशहाल भारत, पर्यावरण संरक्षण एवं प्रदूषण, नारी सशक्तिकरण पर अवश्य एक निबंध लिखे होंगे। मैं Seema Gupta आज इसी निबंध के साथ, इस आशा के साथ विदा लेती हूँ कि अगले सप्ताह फिर एक नए निबंध को आप सभी के बीच लाऊँगी।